ये रिष्टा क्या क्या लाता सीरियल में दादी सा ने अर्मान और अवीरा की शादी के लिए मंजूरी दे दी है रोहित दादी सा के सामने शर्ट रखता है जिसे परिवार का हर सदस से चौक जाता है जी हाँ दादी सा हुई अर्मान और अभीरा की शादी के लिए तैयार ये है आज की ट्रैक लाइन आपको बता दें कि ये रिष्टा क्या कहलाता सीरिल में दादी सा ने अर्मान और अभीरा की शादी के लिए मंजूरी दी रोहित दादिसा के सामने शर्त रखता है जिससे परिवार कहर सदस चौक जाता है शो में इने नों कूप तमाशा हम देखने को मिलेगा शोक के अपकमिंग एपसोड बहुती धमाकेदार होने वाले है फिसली को सुनने के बाद रोहित दादिसा के सामने शर्त देता है रोहिर कहता है कि वो इस बत को तब ही स्विकार करेगा जब वो अर्मान और अभीरा की शादी करवाएंगी लेकिन अर्मान और अभीरा ने एक दूसरे से वादक किया है कि जब तब तक भी शादी नहीं करेंगे आने वाले एपिसोड में बड़ा दमाका होगा जी हाँ आपको बता दे कि शोग की लेटेस एपिसोड में हम देखते हैं कि दादी सा रोहित को कमपनी के पेपर सौपती है और कहती है कि उसके बाद वो कारबार समालेगा हाला कि रोहित कहता है कि उसे जल से जल अर्मान और अभीरा की शादी करानी चाहिए और तबी वो उनकी इच्छा को पूरा करेगा दादी सा भी रोहित की शर्ट को माल लेती है और लेकिन हैरान भी होती है इसके बाद अर्मान और अभीरा को अपनी शादी के बारे में बात करते हुए देखते हैं अर्मान कहता है कि उन्हें जल से जल शादी कर लेनी चाहिए अबीरा इस बात से सहमत नहीं है अबीरा का कहना है कि ऐसे आलात में वो उसे शादी नहीं कर सकती वो कहती है कि रोहित ने दादी साथ को समझाया नहीं बल्कि उसे ब्लैक मेल किया है तो ऐसे में अगर वे शादी कर लेते हैं तो ना तो दादी साख खुश होंगे और ना ही वो दोनों अब देखना होगा कि क्या अर्मान और अभीरा शादी करेंगे अर्मान और अभीरा की शादी के लिए दादी साथ की मंजूरी के बाद रोही के पैरोतले जमीन के सग गई लेकिन वो पहले ही अपने गेम प्लान के साथ शुरुआत कर चुकी है क्योंकि जब अर्मान अभीरा अपनी डेट पर जाते हैं तो उसने रोहित को अर्मान से लड़ने के लिए उकसाया रोहित ने अर्मान पर आरूपू की बहचाड लगाई इसकी वज़े दोनों भाईयों के बीच खटास आ गई